नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका telly tashan में। आज हम बात करेंगे एक बेहद ही दिलचस्प एपिसोड की जो हाल ही में Rabb Se Hai Dua में दिखाया गया। तो चलिए शुरू करते हैं। आज के एपिसोड में जो धमाकेदार मोड़ आया है उसने सबको चौंका दिया है। कयामत ने आखिरकार मान लिया है कि मन्नत अब उनकी आधिकारिक बहू बन चुकी है। जी हाँ, आपने सही सुना। अब मन्नत को मिल चुका है वो अधिकार जिसे उसने इतनी मेहनत से कमाया था। कयामत ने मन्नत को स्वीकार कर लिया है और इबादत के रास्ते को साफ कर दिया है। कयामत ने जैसे ही मन्नत को बहू मान लिया, मन्नत की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उसने खुशी से कयामत को धन्यवाद कहा और कहा कि अब उसे किसी की परवाह नहीं। उसकी खुशी का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि वो दादी अम्मी के लिए एक ताना भी छोड़ देती हैं। लेकिन दूसरी तरफ इबादत की हालत काफी खराब है। उसे ना तो सुबान का सपोर्ट मिल रहा है और ना ही मन्नत की हरकतों में कमी आ रही है। इबादत लगातार रो रही है और सोच रही है कि सुबान के साथ उसका रिश्ता कैसे आगे बढ़ेगा। इबादत के लिए हालत बहुत मुश्किल हो गई है। मन्नत की तरफ से मिली ये छूट इबादत के लिए एक बड़ा झटका है। अब सवाल ये है कि क्या मन्नत इबादत को बदनाम करेगी? क्या सुबान और इबादत का रिश्ता सच में खत्म हो जाएगा? इस एपिसोड ने ऑडियंस को काफी हैरान कर दिया है और सभी के मन में एक ही सवाल है, क्या मन्नत इबादत की जिंदगी को और कठिन बना देगी और क्या सुबान इबादत के साथ अपने रिश्ते को पूरी तरह से खत्म कर देगा? हम देख सकते हैं कि मन्नत की हरकतें अब और भी ज्यादा बढ़ गई हैं। उसने कयामत से मिलकर अपनी स्थिति को मजबूत कर लिया है। इबादत की स्थिति कितनी कठिन हो गई है ये साफ देखा जा सकता है। अब ये देखना होगा कि इस ट्विस्ट के बाद कहानी किस दिशा में जाती है। इस बीच फैंस का भी यही सवाल है कि आने वाले एपिसोड में कई नई उलझनों का सामना करना पड़ेगा और वो क्या होंगी। क्या इबादत का संघर्ष खत्म हो जाएगा या फिर ये और भी गहरा हो जाएगा? आप अपने थॉट्स कमेंट्स में नीचे जरूर बताइए और अगर चैनल पे नए हो तो telly tashan को सब्सक्राइब कर दो और भी कई ऐसी अपडेट्स के लिए।